नमस्कार, मैं कुंदन, आप देख रहे हैं kundan maths knowledge. यदि आप मैथ्स को सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज हम लोग कुछ नया सीखते हैं। आज का टॉपिक है बहुभुज का आंतरिक कोणों का योग ज्ञात करें। अभी तक हम लोग रटते आ रहे थे कि किसी भी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, किसी भी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 डिग्री होता है। आखिर रटा हुआ चीज हम लोग कब तक याद रखेंगे? हो सकता है कि कभी हम लोग भूल भी सकते हैं, तो बिल्कुल रटना बंद। आज हम लोग सीखेंगे कि किसी भी बहुभुज, चाहे त्रिभुज हो, चतुर्भुज हो या फिर षष्ठभुज हो, सप्तभुज हो, सभी के आंतरिक कोणों का योग निकालना सीखेंगे। जैसे एक त्रिभुज का तीनों कोणों का योग तीन सौ, एक सौ अस्सी डिग्री होता है, हम लोग रटते थे और अभी भी रट रहे हैं, क्योंकि हम लोगों को पता नहीं है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग या फिर किसी भी बहुभुज के कोणों का योग कैसे निकाला जाता है। आज हम लोग सीखेंगे। जैसे एक त्रिभुज है और इसकी भुजा है ए बी सी, इसका नाम दे दिए, इसकी भुजा है A B B C A C और इसका ए बी सी इसका कोण है। हम लोग रटे हैं, हम लोग याद किए हैं कि त्रिभुज का जो तीनों कोण होता है, तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। ये हम लोग रटे हैं। आज से बिल्कुल हम लोग नहीं रटेंगे। हम लोग किसी भी बहुभुज का आंतरिक कोणों का योग निकाल लेंगे। बस आपको एक फॉर्मूला देंगे, उसी फॉर्मूले पे सारे बहुभुज के आंतरिक कोणों का योग आप निकाल सकेंगे। तो इसमें एक ये एक त्रिभुज है और इसकी भुजा की संख्या कितनी है, n बराबर तीन ले लेते हैं। इसकी भुजा एक दो तीन है तो n बराबर तीन ले लिए। अब आंतरिक कोणों का योग जब निकालना हो तो एक फॉर्मूला लागू होता है, आंतरिक कोणों का योग बराबर, इसका एक फॉर्मूला होता है टू एन माइनस फोर गुने नब्बे डिग्री। बस इसी फॉर्मूले पे हम लोग सारे बहुभुजों के आंतरिक कोणों का योग निकाल सकेंगे। जैसे एक त्रिभुज है, त्रिभुज की तीन भुजाएं हैं, n बराबर तीन है, तो जहां पे n है वहां पे हम लोग तीन रख देंगे। जैसे दो गुने, यहाँ पे n बराबर तीन है तो तीन माइनस चार गुने नब्बे डिग्री। अब दो गुने तीन करेंगे तो दो तिया छह माइनस चार गुने नब्बे डिग्री। अब छह में चार गया तो दो गुने, सॉरी इसको अच्छा से लिख देते हैं, छह में चार गया दो गुने नब्बे डिग्री। अब नब्बे गुने दो करेंगे तो एक सौ अस्सी डिग्री। आशा करते हैं आपको ये प्रोसेस काफी अच्छा लगा होगा और आप सीखे होंगे और आप निकाल भी सकते हैं किसी भी आकृति के, किसी भी बहुभुज के आंतरिक कोणों का योग। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, कुछ और नया सीखेंगे। तब तक के लिए bye and thanks for watching.